प्रेंड्स आज के इस टॉपिक में हम लोग टाइगर्स एंड इंडियन टाइगर रिजर्ब के बारे में डिसकस करेंगे तो चलते हैं हम लोग सुरुवात करते हैं इंडिया में टाइगर का conservation and protection की शुरुआत 1973 में प्रोजेक्ट टाइगर के द्वारा क्या गया दुरिंग इंद्रा गांधी प्राइम मिनिस्टर सिट इसको आपको ध्यान में रखना है भारत में इंडियन टाइगर मिन्स बंगाल टाइगर को 1973 में नेशनल एनिमल के रूप में डिकलेर क्या गया प्रोजेक्ट टाइगर के अंतरगत इससे पहले भारत का नेशनल एनिमल लाइन था तो ये आपको दिमेंबर रखना है प्रोयल बंगाल टाइगर और ताइगर ऑशन के रेड लिस्ट में इंडियन गेर्जरड प्र है और सैट्स साइट के सेडियल वहन में या प्रोटेक्टिड है और इसे इंडियन वाड लाइप प्रोटेक्शन एक 1972 के अंतर गद्ठ सेड Dil वान में रखा गया है यदि आप इसको किल करते हैं या किसी भी तरह से हार्म पहुंचाते हैं तो आपको पनिश्मेंट हो सकता है 1972 वाइलाब प्रोटेक्शन एक्ट के अंतरगत एंवरामेंट प्रोटेक्शन एक्ट 1986 के अंतरगत हो सकता है यह आपको रिमेंबर रखना है यह जो है टाइगर जो है एक क्रिस्माटिक आइकॉनिक अकोलोजिकल इंडिकेटर अनिमल्स है यह जो है बहुत ही अट्रेक्टिव एनिमल है इसे आइकॉन की रूप में जो है रिप्रेजेंट किया जाता है और इसका इस फोरेस्ट में होने का मतलब फोरेस्ट का इन्वारामेंटल कंडिशन जो है गूड़ से एट मेंज इट रिप्रेजेंट भी हल्दी इकोसिस्टम इसलिए इसे क्रिस्मेटिक आइकॉनिक इंडिकेटर अनिमल्स भी का आजाता है यह जो है एक फ्लैग्शिप अंब्रेल की astuna species like flagship umbrella key astuna species means that कि यदि आप टाइगर का protection करते हैं conservation करते हैं तो आप उस एरिया में जितने भी animals है जितने भी environments है सभी को आप preserve और conserve करते है इसलिए इसे flagship umbrella and key astuna species भी कहा जाता है तो ये आपको remember रखना है यह टाइगर जो है आपको हरेक क्लाइमिट में एडप्टेड है यह आपको हरेक तरह के क्लाइमिट में पाया जाता है एक्स्ट्रीम बहुत एक्स्ट्रीम बहुत कोल्ड में और बहुत जो है आपको हाई टेमप्रेचर में भी पाया जाता है जैसे साइबरियन टाइगर आप कुछ लाज वाले रीजन में भी तयगर पाया जाता है और कुछ अफ्रीका में भीवी पाया जाता है और यह आपको तरह के बेजिटेशन में रहना पसंद करता है एक्सेप्ट जो है इजट संडी डिजट को छोड़ करके यह अरेग इंवर्रमेंट में रहना पसंद करता है जैसे की आपको ट्रॉपिकल रेंट फोरिस्ट इवर गिंट फ्रेस्ट टैंपरेट्ट फोर्षट मैं ग्रॉब स्वामप स्वाना ग्रसलेंड इन सब vegetation में ये रहना चैदा फसंद करता है आपको remember रखना है टाइगर का average age 26 years होता है ये भी आप remember रख सकते हैं उसके बाद जो है यह जो है टाइगर जो होता है बहुत ही अच्छा swimmer होता है और fish hunter भी होता ये आपको रिवारी में ये बहुत तेजी से बहुत दूर तक swim कर सकता और fish hunting भी ये कर सकता है तो ये आपको ध्यान में रखना है और टाइगर जनरली अपना life व्यतित करता है means that जो male tiger होते हैं वो अकेले अपना life को व्यतित करते हैं ये group में रहना पसंद नहीं करते हैं जिस तरह की lion group में रहते हैं लेकिन tigers group में नहीं रहते हैं ये आप remember रखना है इसके बाद जो है ये अपने prey means that जो अपने सिकार पर ये attack करता है ambusing करके जबकि lion जो है आपको group में सामना सामनी दौरा करके सामने से attack करता है लेकिन tiger ambusing करके generally सिकार पर attack करते हैं तो ये भी आप remember रखना है आपको आपको जो है लगबग ये tiger जो होते हैं tiger के body पर जो होते हैं लगबग more than hundred strips होते हैं मतलब आप देखेंगे इस figure में तो tiger के body पर जो ये धारियां है लगबग एक सो से जैदा धारियां होते हैं और किसी भी दो tiger का धारियां means that ash strip समान नहीं होते हैं इसके द्वारा भी tiger counting किया जाता है तो आपको ध्यान में रखना है ये बात उसके बाद चलते हैं लोग आगे तो लगबग वर्ल्ड में eight सबस्पिसिस tiger के पाए जाते हैं जिसमें इंडिया में जो सबस्पिसिस पाए जाते हैं उसे royal घृबाल टाइगर कहते हैं इसको ही इंडियन गॉर्डमेंट ने national animal के रूप में declare किया है तो ये आपको remember रखना है जिसे पन्थरा टाइगर भी का जाता है और यह रोयल बंगाल टाइगर एक मात्र टाइगर है जो की आपको स्वामपी मैंगरॉफ वाले रीजन में पाया जाता है तो यह भी आपको धियान में रखना है यह बंगाल और विस्व का मात्र एक टाइगर है जो आपको मैंगरॉफ वाले रीजन में पाया जाता है तो यह आपको ध्यान में रखना है उसके बाद चलते हैं हम लोग इंडिया लगवग विश्व का इसका मोर देन 75 परसेंट टाइगर पॉपलेशन को हॉम या शेल्टर देती है तब इंडिया में आपको लगवग 75 परसेंट से जैदा टाइगर जो है निवास करते हैं यह ध्यान भी रखना है और इंडिया में लगवग कितने 3000 टाइगर रहते हैं जबकि इसके बाद जो है टाइगर का पॉपलेशन के आदार पर हम लोग देखें कंट्री तो इंडिया अगवाद रस्या आता है रस्या अगवाद बंगलादिस आता है रस्या में 433 जबकि 500 तक अनुमान किया जाता है तो यह आपको रिमेंबर रखना और पूरे वर्ल्ड बर में लगवग आपको कि जो है जो है कि फोर हंड्रेट सब्सक्राइब फाइव फाइव हंड्रेट से लेकर सिक्स थौजन प्लस टाइगर है अब इसके बाद हम लोग चलते हैं विस्वर में टाइगर को कंजर्व करने के लिए टाइगर रेंज कंट्रियां जो है आपको टाइगर कंजर्वेशन प्रोग्राम चला रही है जिसको टी इंटू टू टाइगर कंजर्वेशन प्रोग्राम भी कहते हैं यह टी इंटू टू टाइगर प्रोग्राम जो है डिकलरेशन भी कहते हैं इसी के दुआरा 2010 में 29 जुलाइ 2010 को जो है पीटर्स डिकलरेशन के दुआरा कहा गया कि हम सभी टाइगर रेंज कंट्री मिल करके विसमें टाइगर के पॉपलेशन को 2020 तक डबल करेंगे तो इसी प्रोग्राम का नाम जो है टी इंटू टू दिया गया जिसका प्रमोशन वर्ल्ड वाइट फंड कर रही है तो ये बात आपको रिमेंबर रखना है कि तुरू टाइगर रेंज कंट्री को देख लेते हैं तो टाइगर रेंज कंट कंट्री जो है इसका दायरा रिडियूस कर गया है पहले लगवग आपको टाइगर रेंज कंट्री इस पूरे इलाका में आते थे लेकिन अब धीरे-धीरे ये रिडियूस कर गया है अभी फिलाल 13 कंट्रियों में है जिसमें आपको रसिया उसके बाद चाइना चाइना के बाद जो है आपको नेपाल नेपाल के बाद भुट्टान भुट्टान के बाद इंडिया इंडिया उसके बाद बांगलादेश बांगलादेश के बाद मयानमार मयानमार के बाद थाइलेंड उसके बाद लाओस उसके बाद आपको वेत्यनाम वेत्यनाम के बाद आपको कं कंबोडिया के बाद मलेशिया मलेशिया के बाद आपको इंडोनेसिया तो इस तरह आपके जो अभी है 13 country जो है आपके टाइगर रेंज कंट्री के अंतरगत आते हैं इन्हीं को टाइगर रेंज कंट्री भी कहा जाता है तो यह आपको रिमेंबर रखना है और हम लोग चलते ह इंडिया से रिलेटिड मेजर फैट्स पर जैसा कि हम लोग पहले ही मेंसेंट कर चुके हैं कि प्रोजेक्ट टाइगर 1973 का स्टार्ट इंद्रा गांधी के प्राइम मिनिस्टर्शिप के टाइम पिडियर में हुआ यह प्रोग्राम मिनिस्टरी ओफ इंवरामेंट एंड फोरेस्ट भारत सरकार एंड वर्ल्ड वाइड फंड दोनों के कॉपरेशन से जिम कॉर्वेट नेशनल फार्क उत्राखंड से स्टार्ट हुआ भारत में प्रोजेक्ट टाइगर का इंप्लिमेंटेशन एंड जितने भी टाइगर है उनके कंजरवेशन एंड प्रोटेक्शन और उनसे रिलेटिड जो भी प्रोग्राम है उनका मॉनिटरिंग नेशनल टाइगर कंजरवेशन आथरिटी नटका करती है जिसका चेर्में, मिनिस्टर आफ इंबॉरामेंट एंड फॉरेस्ट भारत सरकार होता है नटका का कंस्टिचुशन मिन्स एस्टेबलिश्मेंट 2005 में वाइल लाइफ प्रोटेक्शन एक 1972 को एमेंडमेंट कर किया गया था ये बात आपको ठिमेंबर रखना है भारत में प्रतेक फोर इयर पर टाइगर सेंसस नटका और वाइल लाइफ इंस्टिचुट आफ इंडिया मिलकर करती है भारत में 2018 में जो टाइगर सेंसस हुआ इसमें पहली वार इंडिया के अलावा नेपाल, भुट्टान, बांगला देश भी कॉडिनेटेट रूप से टाइगर सेंसस किया तो ये बात आपको रिमेंबर रखना है इस टाइगर सेंसस के अनुसार लगभग भारत में 3159 टाइगर्स पाए जाते हैं जब की वर्ल्ड में लगवग 55,100 टाइगर्स हैं अप्रोक्सिमेटली और भारत में 3159 टाइगर्स हैं भारत में वर्ल्ड का टोटल 80% टाइगर रिसाइट करते हैं त्यूस्व का रिसुका भारत में जो 2018 में संसस हुआ उसके अनुसार में भारत में tiger population growth increasing rate जो है 6% per year है और भारत में 2014 में जो इससे पहले tiger census हुए थे उसके compare में भारत में 2018 में जो tiger census हुए उसमें लगवग 33% increasement हुआ है पिछले 2014 के population के compare में भारत में सबसे जयदा tiger MP उसके बाद करनाटक उसके बाद उत्राखंट में पाय जाता है MP में लगवग 526 करनाटक में 524 tiger आए जाते हैं भारत में लगवग जो है आपको 50 tiger reserve है भारत का पहला tiger reserve जिम कारविट नेशनल पार्क 1973 में project tiger के अंदर का declare क्या गया तब से लेकर अभी तक भारत में total 50 tiger reserve 18 states means that 18 राजों में establish किये जा चुके हैं भारत में tiger reserve का recognizations जो है center government के साथ साथ state government भी कर सकती है तो यह आपको remember रखना है भारत में जो अभी recently census हुआ तो 2018 में इसके अनुसार भारत में तीन national park means that tiger reserve में tiger नहीं पाए गए एक पलामू tiger reserve जो की जारकंड में दूसरा boxa जो की वेस्ट बंगल और थर्ड दंपा जो की मिजोरम में इन में एक भी tiger नहीं पाए गए यह आपको remember रखना है भारत में tiger conservation के लिए एक software लंच किया गया है नटका के दुआरा 2010 में जिसे m strips कहते हैं इसका fall for monitoring system for tiger intensive protection and ecological status है यह एक software है जिसके दुआरा tiger का monitoring किया जाता है इससे poaching को रोका जाता है और tiger को conserve किया जाता है तो यह बात आपको remember रखनी है अब इसके बाद हम लोग चलते हैं जितने भी tiger reserve है 50 tiger reserve उनको हम लोग map पर देख लेते हैं भारत में जो project tiger चलाय जा रहा है यह project tiger 100% central sector scheme है means that इसमें 100% भारत सरकार funding करती है यह बात आपको remember रखना है और यह जो project tiger के अंतरगर tiger reserve declare क्या गया है यह core and buffer zone strategy पर based है जिसको हम लोग figure से थोड़ा देखते है बीच वाला part जो है आपको यह core zone हुआ इसमें किसी भी तरह का human interference नहीं होता है absolutely free होता है human interference इसमें वही human interference होता है जो किसी भी तरह से tiger के ecosystem को harm नहीं पहुचाता है और वह human interference tiger के monitoring और tiger conservation के लिए हितकर होता है तो यह बात आपको remember रखना है जैसे कि कोई भी research जो टाइगर पी किया जाता है जो टाइगर के conservation और protection के लिए important और आविश्यक होता है ऐसे ही यहाँ पर human interference होता है जैसे tiger monitoring यह सब उसके बाद आपको आता है buffer zone जो होता है इसमें regulated रूप से human interference होते हैं इसमें tourism किया जा सकता है इसमें कुछ settlement भी होते हैं जैसे hotel और lodge यदि आप टाइगर देखने जाते हैं तो आप buffer zone तक ही जा सकते हैं देखने आपको code zone में इंटर नहीं करने दिया जाएगा इसमें research होते हैं educational प्रपस के लिए इसमें जो होते हैं function होते हैं तो यह बात आपको रिमेंबर रखना है और transition zone होते हैं यह सब के लिए लगवग लगवग फ्री होते हैं इसमें हरत रखे जो होता है function human interference होते हैं लेकिन इसमें भी regulated geography का मैप है हम इसलिए two maps से देख रहे हैं दोनों को coordinate करके हम लोग देखेंगे question जो है दोनों के coordination में पूछा जाता है जैसे कि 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 स्रीवर के पिनाडे येर टाइगर रिजर्व है किस hills पर है तो आप भी physical map को coordinate करके ही देखेंगे अब हम इस speaker को जूम करते हैं उसके बाद इसको तराही रेंज जाता है यहां तक इसके बाद इसर दो आरो ट council में रखना है अब चलते हैं लोग उत्राकंड से सुरुवात करते हैं तो थोड़ा उत्राकंड का लेते हैं कि यह है अपना उत्राकंड़ वाला पार्ट यह उत्राकंड में वह नदी पर इसरे ढंगा पर फैमिस्य टैगर जर राजाज़ी चाहर से और गंगा का ही एक टूइटरी है राम गंगा जिस पर आपको जिन कॉर्वेट टाैगर हों के डूकेटर है लौकटेद है उत्रा खंड में प्हारत का पहला डि लिजर्व है जिसे 1973 में प्रुजेक्ट ताइगर के अंतरगर डिकलेर क्या गया यह भारत का पहला नेशनल पार्क भी है 1936 में से नेशनल पार्क की रूप में डिकलेर क्या गया इसे पहले हैली नेशनल पार्क का आ जाता था भारत में सबसे जयदा टाइगर का पॉपलेशन आपको जीम कारवेट नेशनल पार्क मे में ही मिलस जिम कार्वेट में जो के उत्राकंड में अब जीश चलते हैं जसके पास और यह सबसे छोटा Tiger Reserve है इसके बाद हम लोग चलते हैं यूपी में ही पीली भीत वाला इलाखा पीली भीत वाला इलाखा ये है पीली भीत से एक नदी निकलती है जिसका नाम है गौमती ये भी गंगा का ट्रिविटरी है गौमती इस पर पीली भी टो heavenly रिजरव है ज्यान में रहना है पीली गागरा नदीपर है गागरा नदीपर दोध्वा डियान में रखेंगे इसके बाद चलते हैं लोक बिहार बिहार में चलते हैं इस इसे इसनिका आपको वाल में की टैगर रिजर्व है, यह बाल में की टैगर रिजर्व आपको बूढी गंड़क और गंड़क के बीच में located है, आपको कोई भी ऑफ्सन जा सकता है, बूढी गंड़क या गंड़क, जनरली बूढी गंड़क रहना चाहिए, तो यहां पर, यहां जो है बिह और आपको फिजिकल मैप लॉकेट करते हुए जाना है तो इण क्लाइमिट से इसको कॉडिनेट करते हुए आप हम आपको आसानी होगी इसके बाद चलते हैं पर जोυτर एक देखते हैं दुसारे जो वेस्ट बंगाल में है आपको सुंदरन ंदिल्टा में तो यह वाला पार्ट है ने यहां पर पर टङब जेजय सै educated ऐधे तो यह आपको आपको रिखना सुन असम में जो फेमस टाइगर रिजर्व है आपको मानस रीवर पर है मानस रीवर पर आपको यहां पर मानस टाइगर रिजर्व है यहां पर ध्यान में रखना है मानस टाइगर रिजर्व आपको मानस रिवर पर है जो की ब्रहंपुत्रा का ट्रिविट्री है उसके बाद आपक पर पर नान मेरी ना मेरी आपको यहां पर अवस्तित है ना मेरी यह ना मेरी टाइगर रिजर्व जो है आपको केमांग नदी पर अवस्तित है जो कि आपको ब्रह्मपुत्रा का सहायक है इधर से आती है केमांग रिभर और इधर से जिया भड़ली रिभर आती है इधर से केमांग इधर से जिया भड़ली यहीं पर आपको जो है ना मेरी टाइगर रिजर्व है तो यह आप है यहां पर है काज रंगा टाइगर रिजर्व ध्यान में रखना है यह वन उन divergence के लिए भी फेमज है इसके बाद तो यह परताय ब्रंपुत्र गुझरती है ब्रंपुत रिबर पेए यह दूबोल से बोडार बनाती यह इसके बाद हम लोग समयर अरुनाचल प्रदेश में जो सबसे टाइगर रिजर्व है वो है आपको पुक्खई या पक्कई पक्गई आपको इसी केमार पर जोकि नामेरी के नौर्थ में है नामेरी आपको असम में है जब रही आन्दा पक्रिश पक्काई बिया जाता है इसके बाद दूसरा जो फैमस टािगर रिजर्व है अपना यहाँ पर है कि इसकाoter नाम अनार करू ये कमलां नदी पर है इसी के नीचे आपको यहाँ पर नामधहपा टाइगर बिघर नामधहपा तो यह आपको रखना है एक तो यहां कम लान्ग रेजर्व है दूसरा आपको यहां पर नाम धापा यह जर एक मात्र ऐसा चलते हैं जहां अगे चलते हैं तो आगे हम लोग में चलते हैं तो यह वाला पार्ट अपना मीजोरिम का है मीजोरिम में आपका दंपार धंप टैगर में यहां पर यहां पर लोंगाbers रिवर और धालिसłवार रिवर यहां से गुजरती है मिंसर कोई भी टाइगर नहीं पाए गया और नहीं अपका जो था यहां जो मानस में भी कोई आगे नहीं पाएगा तो यह पर egल रखेंगी इसके बाद चलते हैं हम लोग आगे हैं ऑगे चलते हैं Α है किशारखंड की और रा एफ्ट में जो अलाम्र आ चोटा नागपूर वाला इलाका में है यहां यहां जो है रॉंग लिखा हुआ है अलाकि इधर भी है लेकिन यहां तो यहां है प्लामो टैगर जब इस टैगर में भी कोई भी टैगर नहीं पाए गया है कि चलते हैं मैं लोग आगे आगे चतिस घर में देखते हैं अपना दूसरा झाल का एड्डार में त CONCASBen um यहां नदि नर्मादान आधी-अमर्ज करेंग रेो mesureי गरी यहां पर यहां पर नॉर्थ सोड़ यहां पर करती है है यहां पर मरकंटक है Those are the famous tag by address जो की आपको फ्य॥ाहि düşत में लोकेटिद आपको ये रिमेंबर रखना है उसके बाद चलते हैं हम लोग आगे आगे चलते हैं he क्रीत कर्द अपको श्कार में यहां पर है तेल नदी पर यहां पर इसका नाम है उदांती और सीतानती यह तेल नदी पर लॉकेटेट है जो की तेल नदी महानदी का ट्रिबीटरी है यह आपको रिमेंबर रखना है उसके बाद दूसरा टैगर रिजर्ब जो की बहुती फेमस है वो है आपको इंद्रावती जो की इंद्रावती नदी पर अवस्तित है इंद्रावती आपको कोदावरी का ट्रिबीटरी है तो यह आपको रिमेंबर रखना है उसके बाद अभी रिसेंटली जो है आपको संजय दूबरी नेशनल पार्क या टैगर रिजर्ब जो की MP में है उसी का ताइगर रिजर्व डिकलियर करने की घुसना की गई है जो कि आपको यहां है तो यह ध्यान में रख सकते हैं लेकिन अभी इसका जो है कोई ऑथेंटिक नोटिफिकेशन नहीं आया है अब चलते हैं आगे अगे चलते हैं लोग उरिसा में उरिशा में लिए फेमस टाइगर जर्व है इसको आफ ध्यान में रख सकते हैं सिमली पाल टाइगर रिजर्व कि उसके बाद चलते हैं आगे आगे आपका महानदी पर जहां से लगवग मिलती है उससे थोड़ा आगे सब्कोशिया टाइगर जर्व है तो यह आपको रिमेंबर रखना है है सथकोषिय तकि इसके बाद हम लोग चलते हैं आगे आगे चलते हैं एंपी में एंपी में चलते हैं तो एंपी में अपना जो दूसरा टैगर आ यहँए सबसे फेमस वह टैगर रिजड आपको यहां पर जिसका नाम है पन्ना टाइगर रिजर्व पन्ना टाइगर रिजर्व जो है आपको केन नदी पर लोकेटिड है जो की केन आपको जुमना का ट्रिविट्री है उसके बाद हम लोग चलते हैं आगे आगे चलते हैं तो दूसरा जो टाइगर रिजर्व है आपको यहाँ पर वाले रिजन में पाया जाता है और यहां से सोन रिवर नजदिक से गुजरती है साइड से ध्यान में रख सकते हैं यह आपको 36 गट के साथ बूर्डर बनाती है ध्यान में रखेंगे इसको संजय दुबडी को उसके बाद आपका संजय दुबडी के लेप्ट में यहां वैस् इसे के नजदिक से जोहिला रिवर पास करती है और सोन रिवर दोनों पास करती है तो यह आप रिमेंबर रख सकते हैं उसके बाद दूसरा ताइगे रिजरिव जुए आपको नर्मदा नदी के पास ऐसे जिसका नाम है आपको कानहा नसेनल पार्क तो कानहा नेशनल पार्क जो है आपको यहां पर है कानहा नेशनल पार्क त्यान में रखना है कानहा नेशनल पार्क यहां कानहा रिवर है या बुरन हेर रिवर है जो की आपको नर्मदा का ट्रिविट्री है उसी के पास में कानहा नेशनल पार्क या टाइगर रिजर्व है यहां पर उसके बाद जो फेमस टाइगर रिजर्व है एंपी में वह है पेच पेच जो है आपको यहां पर है पेच टाइगर रिजर्व आपको एंपी और महाराष दोनों में फैला हुआ है दोनों जगह यह कॉंट किया जाता है तो आपको ध्यान में रखना यह दोनों जग तो यहां पर पेच अवस्थित है यहां पर बगल से आपको तापी जाती है तो ध्यान में रख सकते हैं और पेच भी एक साहएक नदी है तो इस टैगर रिजर्व करके पास करती है इसके बाद चलते हैं लोग आगे आगे चलते हैं दूसरा टैगर रिजर्व है अपना सत्पुरा सत्पुरा रेंज है यहां पर सत्पुरा रेंज में सत्पुरा टैगर रिजर्व है MP में यह आपको रिमेंबर रखना है अब चलते में सतपुरा के नीचे ए मेल घाट जर्व सकुला आपको उपर है इधर जब्हकि मेभाट टाइगवर आपको है हम तो आपको भ्राइसर अहल इहहां महाराश्ट रेमा कहा है यह महारास्ट्र में है कि आगे चलते हैं तो मेलगाट के नीचे इधर आपको बोर टैगर रिजर्व है इसमें बफर जो नहीं है और यह सबसे चोटा टैगर रिजर्व भी माना जाता है उसके बाद आपका इस वेन गंगा के पास जो है यहां पर नवेगों नाग जीरा टैगर रिजर्व है तो यह धियान में रखना है नवेगों नाग जीरा टैगर रिजर्व यहां पर है नवेगों नाग जड़ी या नाग जीरा कह सकते हैं उसके बाद आपका दूसरा टाइगर रिजर्व जो है वो है तदोबा आंधेरी तदोबा आंधेरी आपको पेन गंगा के पास है यहाँ पर तदोबा आंधेरी तो यह ध्यान में आपको रिमेंबर रखना है उसके बाद जो है अपना दूसरा टाइगर रिजर्व जो महराष्ट में है वेस्टन गाट में है इधर यहाँ पर कृष्णा नदी जहां से निकलती है और उसका एक सहाय का वर्णा दोनों के बीच में साहेद्री साहेद्री टाइगर रिजर्व यह आप रिमेंबर रखेंग आंध्रा और तेलंगना वाला इलाका में तो तेलंगना में आपका इस इलाका में यह गुदावरी रिवर है इसके उपर आपको कवल टाइगर रिजर्व है तो ध्यान में रखना है कवल टाइगर रिजर्व कहा है आपको तेलंगना में उसके बाद आपको यहाँ पर जो ह तेलंगना में ही आपको आमराबाद टायगर रिजर्व है तो ये भी ध्यान में रखना है दिंडी नदी है जो कि आपको कृष्णा की ट्रिविट्री है उसी पर है आमराबाद टायगर रिजर्व और आंध्रा पर्दिस में इसी के नीचे जो है आपको नागा अरजुन शरी सरी सेलम और अमराबाद पहले दोनों एक ही टैगर रिजर्व थे दोनों को नागा अरजुन और सरी सेलम के ही नाम से जाना जाता था लेकिन आप्टर पार्टिशन आफ देलंगना फ्रॉम अंद्रा प्रदेश बॉट टैगर रिजर्व नॉन डिफरेंट टैगर रिजर्व तो उपर वाले पार्ट को आपको अमराबाद कहा जाने लगा नीचे वाले पार्ट को सरी सेलम कहा जाने लगा और यह सरी सेलम टैगर रिजर्व भारत का सबसे बरा टैगर रिजर्व है सबसे बरा टैगर रिजर्व है लार्जेश टैगर रिजर्व और इसका सबसे बरा क सरिसेलम और आमरावाद को कौन सा रीवर अलग करती है दोनों के बीश से कौन गुजरती है और इस से एक और रीवर गुजरती है सरिसेलम से जिसका नाम है गुंडला रीवर ठ्यानवे रखना है इसके बाद चलते हैं हम लोग दूसरा तो दूसरा चलते हैं हम लोग करनाटक में चलते हैं तो करनाटक में जो फेमस टाइगर रिजर्व है वो हम लोग देखते हैं यहां पर गवा के पास यहां पर है काली नदी रिवर है उसी के पास है काली टाइगर रिजर्व भी कह सकते हैं या दान देली अंसी टाइगर रिजर्व कह सकते हैं उसके बाद दूसरा आपको तुंगा भद्रा ये रिवर दिख रहा होगा इसी पर यहां पर एक इस तुंगा भद्रा में एक भद्रा नदी इसकी सहायक है तो यहां पर भद्रा टाइगर रिजर्व है तो यह आपको रिमेंबर रखना है उसके बाद आपका जो दूसरा टाइगर रिजर्व है कर आउवेरी का रामक्षमन्द टिर्थ है उसी पर अवस्तित है नागरहुल को टाइगार रेजर्व उसके बाद आपको नागरहुल कि जिस्त नीचे यहा पर बांदीपूर की टाइगर रिजर्व है बांदीपूर के बाद जो है आपको इधर इस साइड में बीली ग्री रंगनाथ टेंपल टाइगर रिजर्व अवस्थित है तो यह आपको ध्यान में रखना है बीली रंगनाथ टेंपल टाइगर रिजर्व जो की आपको यहां पर है काविरी नदी के पास ही यह भी करनाटक के उसके बाद हम लोग देखते हैं दूसरा एक ऐगर रिजर्भ है आपको यहां दोड़ा बेटा के पास तमिल्लाडू में तमिल्लाडू में है चलते हम लो क। करनाटक से इसका नाम है मधुमलाई तो आप देख रहे हैं यह जो है इश्टरंघाट और वेस्टरंघाट दोनों के जंक्सन पर है जहां मिलती ए उसी तरह यहां पर सत्यमंगलम एक टैगर जर्व है, जस्ट यहीं पर निल्गिरीहिल का ही पार्ट है सत्यमंगलम यहां पर भी इश्टरंघाट और इस पूरे इलाका में आप देखेंगे तो यहां पर सत्मंगलम है यहां पर मदु मलाई है तो आपको रिमेंबर रखना है ऐसा कोश्चन पूछा जा सकता है ऐसा पूछा भी गया है इसके बाद जो है अपना दूसरा टाइगर रिजर्व जो है आपको तमिलाडू में अन्ना मलाई हिल के पास अन्ना मलाई टाइगर रिजर्व एसके बाद दूसरा टाइगर रिजर्व जो है कलाकट मुंदन थर्वाए वो आपको मुंदन थरौि पाहा जाता है तो आपको धयान में रखना है यहां से पास्ते चित्तर नदी जो है इस होकर पास होती है इसके साइड से और इधर से इधर एक अचानक वाली नदी भी पास होती है इधर की ओर ध्यान में रखना है अब इसके बाद हम लोग केरल में चलते हैं केरल में अपना जो फेमस टैगर जर्व है यहाँ पर है पेडियार यहाँ पर काड़मों के प पास हो तो यहां से जो है आपको पम्बा और पेरियाय और इधर की और जाती है ख्यां में रखना है और जल तो उसके बाद जो अपना दूसरा प्रह आपको रहां की आपको इहां पर जहां पर तक्यां पर अन्न depths को अन्नमल यह तरह से उससे दोने दोनों के बीच आपको है मकुंद्रा हिल टाइगर रिजएर्व ध्यान भी रखना आपको मकुंद्रा हिल टाइगर रिजर्व है आपको चंबल पर भी पूछा जा सकता है कि मकुंद्रा टाइगर रिजर्व चंबल पर है तो सही होना चाहिए उसके बाद इसके साइड से इधर से काली सिंध भी जाती है अब चलते हैं हम लोग आगे दूसरा टाइगर रिजर तो ध्यान में रखना है यहां पर है यहां पर बनास और चंबल रिवर मिलती है उसी के कंफ्लेंस पर उससे पहले है उसके बाद जो दूसरा टाइगर रिजर्व है अपना इस वाले इलाका में है रावली वाले इलाका में साबई और गंभीर नदी के पास में साबई इधर ज है जहां पर ट्राइगर को ट्रांस लॉकेट करके सक्सिस्पुली बसाया गया तो यह आप ध्यान में रख सकते हैं यह भी फ्रिंट्स इसके अलावे हम लोग कुछ और मेजर फेक्ट्स देखते हैं जो की इंपॉर्टेंट है तो हम लोग देखते हैं सबसे पहले कि किस-किस सबसे पहले देखते हैं नहीं पाया जाता है नहीं हिमाचल में नहीं पंजाब में नहीं हर्याना में उसके बाद आपको गुजरात में भी कोई टैगर रिजर्व नहीं है उसके बाद आपको दादर नगर हेवेली दमंदियू में भी कोई नहीं है उसके अलावे आपको ग 위한ısı में धारजर, नहीं उसके बाद मेले में नहीं है उसके बाद आपको ना गालेंड में इसके बाद मणीपूर मी नहीं है उसके बाद तिरपुआ में नहीं है था है है तो हम लोग कॉंट करें तो कितने स्टेट में टाइगर रिजर्व नहीं है तो फिर पुड़ा वान मनीपूर टू नागालें त्री मेगाले पूर मनीपूर फाइब उसके बाद गववा सीक्स उसके बाद गुजरात सेवन उसके बाद सेवन के बाद हर्याना एट सेट में कोई भी टाइगर रिजर्व नहीं है इसके अलावा यूनियन ट्रेटरी जंबू कस्मीर लद्दाक नमंद्यू दादर नगर हवेली और पुडूचेरी में कोई भी टाइगर नहीं है इसके अलावा आपको अंडवान निकावार और लक्षदीप में भी कोई भी नहीं है अब चलते हैं हम लोग पूरे भारत में और कुछ देख लेते हैं जो कि पहले हम लोग ने चर्चा कर रखा है यदि टाइगर रिजर्व के अंतरगत सबसे ज्यादा एडिया किस स्टेट में है पूछा जाए तो यह महाराष्ट सोरी एंपी में सबसे ज्याइदा है ज्यान भी रखना है सबसे स्मॉलेस्ट जो है आपको बारत का टाइगर रिजर्व जो है वह है अमनगार टाइगर रिजर्व यह भी आपको रिमेंबर रखना है जो कि आपको यहां पर है उत्तरप्रदेश में तो फ्रेंड्स थांक्यू पर लिसेनिंग एव नाइस टे है